Varactor diode के वीडियो लेक्चर की इस स्पेशल सीरीज में आप सभी का स्वागत है। ये है हमारा तीसरा पार्ट जिसमें हम आज बात करने वाले हैं Varactor Diode के वर्किंग के बारे में। आगे हमने दो अलग-अलग वीडियोस बना के दे रखे हैं, जिसका लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, जिसमें हमने बात की थी Varactor Diode के प्रिंसिपल के बारे में और Varactor Diode के कंस्ट्रक्शन के बारे में। आज हम इसमें बात करने वाले हैं Varactor Diode के वर्किंग के बारे में। तो चलिए बात करते हैं इस वीडियो लेक्चर के बारे में डिटेल में। Working of Varactor Diode. तो देखिए, जैसे हमने पहले सभी वीडियोस में बोला था, मैं आपको थोड़ा सा रिवाइज कर देना चाहता हूँ कि Varactor Diode असल में एक डायोड का ही टाइप है कि जिसमें पी टाइप का रीजियन और एन टाइप का रीजियन यहाँ पे प्रेजेंट होता है। लेकिन यहाँ पे ये जो इम्प्यूरिटी का फेडिंग है ना, वो इम्प्यूरिटी का फेडिंग यहाँ पे कुछ अलग तरह से होता है, जिस वजह से यहाँ पे दो टाइप्स प्रोड्यूस होते हैं। एक है यहाँ पे आपका हाइपर एब्रुप्ट जंक्शन, तो दूसरा है आपका एब्रुप्ट जंक्शन डायोड। तो इस वजह से आपको यहाँ पे जो इम्प्यूरिटी का फेडिंग है वो एक केस में क्या मिलता है, यूनिफॉर्म मिलता है, जबकि दूसरे केस में आपको ये यहाँ पे इस जंक्शन के पास बहुत ही ज़्यादा, जबकि जैसे यहाँ से आप दूर जाते हैं तो ये आपको कम होता हुआ नजर आता है। सो ये है आपके Varactor Diode के दो अलग-अलग टाइप्स। लेकिन इसका जो बेसिक फंडा है वो असल में आपके डायोड के कंस्ट्रक्शन के जैसा ही है, जिसमें आपको यहाँ पे फॉरवर्ड बायस को और रिवर्स बायस को कंसीडर करके समझाया जाएगा। लेकिन कैपेसिटेंस में क्या होता है कि कैपेसिटर में जब आप कैपेसिटेंस कंसीडर करते हैं तो असल में यहाँ पे दो प्लेट होती है और दोनों प्लेट के ऊपर यहाँ पे एक पॉजिटिव चार्ज होता है और एक नेगेटिव चार्ज होता है, जिस वजह से दोनों प्लेट एक दूसरे के साथ में एक इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करती है, जिसके बीच में एक डाई इलेक्ट्रिक रीजियन होता है। और इस डाई इलेक्ट्रिक रीजियन के फॉर्म में इस यहाँ पे इसका एरिया कंसीडर किया जाता है, दोनों के बीच का ये जो सेपरेशन डिस्टेंस है वो यहाँ पे कंसीडर किया जाता है, जिस वजह से कैपेसिटेंस बनता है C is equals to epsilon zero A by D. So यहाँ पे हम एप्सिलॉन जीरो तो इस तरह से बोलते हैं क्योंकि हम इक्वेशन के फॉर्म में वैक्यूम की परमिटिविटी को याद कर चुके हैं, लेकिन असल में यहाँ पे आपको एप्सिलॉन जीरो नहीं बल्कि क्या यूज करना चाहिए, सिर्फ और सिर्फ एप्सिलॉन, क्योंकि यहाँ पे ये जो जंक्शन प्रिपेयर होगा इस जंक्शन में भी हमें यहाँ पे क्या कंसीडर करना है, डेप्लेशन रीजियन, और इसी डेप्लेशन रीजियन में आपको यहाँ पे डाई इलेक्ट्रिक मीडियम ही कंसीडर करना है। तो ये आपका डाई इलेक्ट्रिक मीडियम असल में एप्सिलॉन जीरो परमिटिविटी को कंसिस्ट नहीं करता है, क्योंकि जैसे ही मटेरियल चेंज होता है तो यहाँ पे परमिटिविटी भी चेंज हो जाती है। सो हमारा स्टैंडर्ड इक्वेशन बनेगा C T is equals to epsilon A by W into D. तो चलिए यहाँ पे रीड करते हैं कि मैंने यहाँ पे वर्किंग के लिए आपको क्या स्टेटमेंट्स दे रखे हैं और इस स्टेटमेंट्स को रीड करते हुए हम यहाँ पे इस फिगर को भी जस्टिफाई करते जाएंगे, जिस वजह से हमें ये समझ में आएगा कि असल में आपका Varactor Diode किस तरह से वर्क करता है। देखिए, when a PN junction is for-, formed, depletion region is created at a junction. मतलब कि जैसे हम यहाँ पे PN junction को फॉर्म करवाते हैं तो क्या होता है कि एक डेप्लेशन रीजियन यहाँ पे प्रोड्यूस होता हुआ आपको नजर आता है। देखिए, तो PN junction किस तरह से बनता है, तो पहले हमें एक चिप लेनी होती है जिसमें हम पॉजिटिव टाइप की इंप्योरिटीज को ऐड करते हैं, जिस वजह से यहाँ पे होल्स प्रोड्यूस होते हैं, और नेगेटिव टाइप के रीजियन में हम यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स को क्या करते हैं, डोप करते हैं, जिस वजह से आपके पास यहाँ पे एक पी टाइप का मटेरियल और एन टाइप का मटेरियल आ जाता है। और जैसे आप यहाँ पे इन दोनों को एक दूसरे के साथ अटैच करते हैं तो ये आपको पी एन जंक्शन बना के देता है, जिस वजह से यहाँ पे बीच में एक डेप्लेशन रीजियन फॉर्म होने वाला है। लेकिन इस डेप्लेशन रीजियन की साइज क्या होगी, ये किसके ऊपर डिपेंड है, ये डिपेंड है यहाँ पे फॉरवर्ड बायस और रिवर्स बायस की कंडीशन के ऊपर। सो हम यहाँ पे ऑर्डिनरी डायोड के केस में जानते हैं कि फॉरवर्ड बायस में इस डेप्लेशन रीजियन की जो विड्थ होती है वो बहुत ही कम होती है, जबकि रिवर्स बायस में इसी डेप्लेशन रीजियन की जो विड्थ होती है वो क्या होती है, ज़्यादा होती है। तो इस बातों को हम यहाँ पे आगे कंस्ट्रक्शन के केस में बता चुके हैं, अगर आप उसे समझना चाहते हैं तो उस वीडियो को आप देख सकते हैं। फिर आगे देखिए, the depletion region acts as a dielectric of number of free charges carrier within it. मतलब कि ये जो आपका डेप्लेशन रीजियन है ना, ये आपका बीच का क्राइटेरिया कि जिसमें आपके होल और इलेक्ट्रॉन एक दूसरे को क्रॉस करते हुए यहाँ पे बीच में एक ऑपोजिट चार्ज की पोलैरिटीज के साथ ये क्या करते हैं, एक डेप्लेशन रीजियन कुछ इस तरह से प्रोड्यूस करते हैं। सो इसमें क्या होता है, देखिए यहाँ पे क्या दे रखा है, the depletion region act as a dielectric, मतलब कि यही आपका डेप्लेशन रीजियन असल में एक डाई इलेक्ट्रिक मटेरियल की तरह से बिहेव करने वाला है कि जिसमें number of free charge carriers होने वाले हैं। सो यहाँ पे हमारे पास ये जो आपका बीच का क्राइटेरिया है ना, ये बीच का क्राइटेरिया आपके लिए बिहेव करेगा एज अ डेप्लेशन रीजियन या फिर यूं कहिए एज अ डाई इलेक्ट्रिक मटेरियल। और साथ में ये जो दोनों साइड में एक में होल है और एक में क्या है, नेगेटिव इलेक्ट्रॉन्स। तो ये जो दोनों अलग-अलग साइड्स है ये यहाँ पे किस तरह से बिहेव करेंगी, जैसे कि हम पैरेलल प्लेट में दो अलग-अलग प्लेट्स के ऊपर अलग-अलग टाइप के चार्जेस को प्रोड्यूस होता हुआ नजर करते हैं, कुछ इसी तरह से आपके पास ये आपकी ये रहेगी पॉजिटिव टाइप की प्लेट और ये रहेगी आपकी नेगेटिव टाइप की प्लेट। लेकिन आपको ये माइंड करना है कि जो रिवर्स बायस की कंडीशन हम यहाँ पे Varactor Diode के केस में कंसीडर कर रहे हैं, वही ऑपरेशन ऑर्डिनरी डायोड में देखने को मिलता है कि रिवर्स बायस में वहाँ पे डेप्लेशन रीजियन इंक्रीज होता है कुछ इसी तरह से, होल्स और इलेक्ट्रॉन अलग अलग सेपरेट होते हैं। लेकिन वहाँ पे ये जो आपका एब्रुप्ट और हाइपर एब्रुप्ट वाला कंसेप्ट है ना, वो कंसेप्ट वहाँ पे इस्तेमाल नहीं होता है, जिस वजह से आप जो वहाँ पे कंस्ट्रक्शन डिजायर करते हैं, कंस्ट्रक्शन कंसीडर करते हैं, वो कंसिडरेशन आपके Varactor Diode के कंसिडरेशन से अलग है, जिस वजह से वो आपका ऑर्डिनरी पीएन जंक्शन डायोड या फिर जेनर डायोड इस तरह से वेरिएबल कैपेसिटर के फॉर्म में कंसीडर नहीं किया जा सकता है। जबकि अगर मैं इसे हाइपर एब्रुप्ट और एब्रुप्ट के कंसेप्ट में कंसीडर करता हूँ और इसे कंस्ट्रक्ट करता हूँ तो इस वजह से मुझे यहाँ पे ये Varactor Diode के फॉर्म में मिल सकता है। फिर आगे रीड कीजिए, the majority charge carrier of both P region and N region act as a positively and negatively charged plates respectively. मतलब कि जो यहाँ पे मेजोरिटी चार्ज कैरियर होते हैं उसी के मुताबिक हम यहाँ पे पी टाइप की प्लेट और एन टाइप की प्लेट को क्या करते हैं, डिफाइन करते हैं। सो देखिए, ये है आपका होल को कंसिस्ट करने वाला क्राइटेरिया जिसे हमने क्या बोला है, पी रीजियन, और ये है आपका नेगेटिव इलेक्ट्रॉन्स को कंसिस्ट करने वाला क्राइटेरिया जिसे हमने बोला है एन रीजियन। सो यहाँ पे आपके पास पी रीजियन और एन रीजियन दोनों अलग-अलग प्लेट्स है। सो इन दोनों प्लेट्स को हम यहाँ पे पैरेलल प्लेट कैपेसिटेंस के कंसेप्ट के मुताबिक क्या बोलेंगे, पॉजिटिवली और नेगेटिवली चार्ज्ड प्लेट्स हम इसे कंसीडर करेंगे, जिस वजह से आपको यहाँ पे एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटेंस प्रोड्यूस होता हुआ नजर आएगा। सो देखिए, ये आपके होल्स क्या बनेंगे, पी रीजियन की पॉजिटिवली चार्ज्ड प्लेट बनेगी, जबकि ये आपका इलेक्ट्रॉन को कंसिस्ट करने वाला नेगेटिव रीजियन क्या बनेगा, नेगेटिवली चार्ज्ड प्लेट बनके आएगी। और जैसे हमने आगे बोला था कि रिवर्स बायस की कंडीशन में ये आपका बीच का रीजियन डाई इलेक्ट्रिक रीजियन कंसीडर कीजिए, या फिर यूँ कहिए ये आपका क्या है, डिप्लेशन रीजियन है। सो यहाँ पे हमने वर्किंग को मद्देनजर रखते हुए और जो आपका डायोड है इस डायोड के कंस्ट्रक्शन को मद्देनजर रखते हुए हमने ये बात बताई कि किस तरह से यहाँ पे आपके पास एक पॉजिटिव प्लेट, एक नेगेटिव प्लेट और ये आपका डाई इलेक्ट्रिक मीडियम प्रिपेयर होता है। बाद में देखिए, thus the diode may be considered as a capacitor with N region and P region forming oppositely charged plates and with depletion region between them act as a dielectric. मतलब कि आप इस सभी बातों को अगर कंसीडर करते हैं तो आपको यहाँ पे होल की वजह से आपको क्या मिलेगा, पी रीजियन, और इलेक्ट्रॉन्स की वजह से आपको मिलेगा एन रीजियन, जो कि दोनों एक दूसरे से ऑपोजिटली चार्ज्ड है, जो कि कैपेसिटर की पूरी की पूरी इक्वल कंडीशन है। और दूसरी बात कि इन दोनों के बीच में एक डिप्लेशन रीजियन प्रोड्यूस होता है, जिस डिप्लेशन रीजियन को हमने क्या कंसीडर किया है, as a dielectric medium. So इस तरह से हमने यहाँ पे वर्किंग को कंसीडर किया कि फॉरवर्ड बायस में क्या होता है। देखिए मैं थोड़ा सा आपको ओवरव्यू दे देता हूँ।
फॉरवर्ड बायस में ये क्या है, ये है आपका पॉजिटिव टर्मिनल बैटरी का। सो इस पॉजिटिव टर्मिनल के साथ आपका होल का चिप कनेक्टेड है। सो क्या होगा, ये आपका पॉजिटिव टर्मिनल और ये होल के आपके पॉजिटिव चार्ज एक दूसरे से रिपल करेंगे, जिस वजह से होल आपके इस डायरेक्शन में क्या करेंगे, प्रोपेगेशन करेंगे। फिर क्या होगा, ये आपकी दूसरी जो टर्मिनल की टर्म है ये क्या है, नेगेटिव टर्मिनल है। तो इस नेगेटिव टर्मिनल के साथ यहाँ पे क्या है, इलेक्ट्रॉन से। सो इलेक्ट्रॉन का चार्ज भी क्या होता है, नेगेटिव होता है। तो यहाँ पे ये दोनों एक दूसरे से क्या होंगे, रिपल होंगे। सो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन का जो प्रोपेगेशन है वो इस एरो की डायरेक्शन में रहेगा। सो इस वजह से आप यहाँ पे ये बोल सकते हैं कि जैसे फिगर में आपको बताया है ना, होल और इलेक्ट्रॉन दोनों का प्रोपेगेशन का डायरेक्शन आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो इस वजह से यहाँ पे डेप्लेशन रीजियन के नज़दीक में क्या होता है, प्रेशर क्रिएट होता है। तो यहाँ पे डेप्लेशन रीजियन वाइड नहीं हो सकता है। लेकिन रिवर्स बायस में क्या होता है, ये है आपका नेगेटिव टर्मिनल और इस नेगेटिव टर्मिनल के साथ यहाँ पे क्या है, पॉजिटिव होल्स। तो इन दोनों के बीच में अट्रैक्शन होता है, जिस वजह से होल यहाँ पे आपके इस एरो की डायरेक्शन में क्या करते हैं, प्रोपेगेट करते हैं। और यहाँ पे आपका जो दूसरा टर्मिनल है वो कौन सा है, वो यहाँ पे है पॉजिटिव टर्मिनल। तो इस पॉजिटिव टर्मिनल के साथ में ये क्या है, इलेक्ट्रॉन। सो इस पॉजिटिव टर्मिनल और नेगेटिवली चार्ज्ड इलेक्ट्रॉन दोनों के बीच में भी यहाँ पे अट्रैक्शन होता है, जिस वजह से आपके ये इलेक्ट्रॉन इस एरो की डायरेक्शन में क्या करते हैं, प्रोपेगेट करते हैं। सो इन सभी बातों के बेसिस के ऊपर आप यहाँ पे इस फिगर में दोनों एरोस को देख सकते हैं। ये आपके होल के प्रोपेगेशन का एरो है और ये आपके इलेक्ट्रॉन के प्रोपेगेशन का एरो है, जिस वजह से यहाँ पे बीच में आपको ये डिस्टेंस प्रिपेयर होता हुआ नजर आता है, जो आपको यहाँ पे डेप्लेशन लेयर की इंक्रीज साइज को क्या दे रहा है, एक्सप्रेस कर रहा है। सो यहाँ पे ये रिवर्स बायस में कंडीशन पॉसिबल है कि होल और इलेक्ट्रॉन की ऑपोजिट डायरेक्शन में मोशन की वजह से आपको यहाँ पे रिवर्स बायस की कंडीशन में ये डेप्लेशन रीजियन बहुत ही ज़्यादा विड्थ के साथ फॉर्म होता हुआ नजर आएगा। फिर बात करते हैं कि वर्किंग के बारे में। ये जो हमारा पैरेलल प्लेट कैपेसिटर का इक्वेशन जो है, पैरेलल प्लेट कैपेसिटेंस का इक्वेशन जो है, वो इक्वेशन किस तरह से लिखा जा सकता है। तो ये है हमारा पैरेलल प्लेट कैपेसिटेंस का एक थोड़ा सा स्ट्रक्चर कि जिसमें आपके पास यहाँ पे एक प्लेट है जिसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है और ये आपकी दूसरी प्लेट है जिसके ऊपर क्या है, नेगेटिव चार्ज है। और यहाँ पे जैसे हम इस प्लेट के साथ यहाँ पे पॉजिटिव टर्मिनल को और यहाँ पे नेगेटिव टर्मिनल को कनेक्ट करते हैं तो क्या होता है, इलेक्ट्रॉन की जो मोशन की डायरेक्शन है वो यहाँ पे आप इस ब्लू कलर के सर्कल्स के साथ देख सकते हैं, जो यहाँ पे नेगेटिव से पॉजिटिव की ओर होती है, जबकि आपके होल की जो प्रोपेगेशन की डायरेक्शन है वो यहाँ पे इस पिंक कलर के होल्स के साथ देख सकते हैं, जो यहाँ पे कुछ इस तरह से राइट हैंड साइड के एरो से आप देख सकते हैं। सो, हमने यहाँ पे वर्किंग में ये बात बताई थी कि आपके Varactor Diode में जब हम यहाँ पे रिवर्स बायस प्रोवाइड करते हैं तो आपका ये जो डेप्लेशन रीजियन है वो यहाँ पे क्या होता है, विड्थ की कंपैरिजन में इंक्रीज होता है, जिस वजह से आपके पास यहाँ पे एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटेंस के फॉर्म में एक स्ट्रक्चर प्रिपेयर होता है। सो, यहाँ पे हम लास्ट स्टेटमेंट को रीड कर लेते हैं कि किस तरह से आपका ये इक्वेशन यहाँ पे प्रोड्यूस होता है और इन इक्वेशन में सभी जो टर्म्स है उन सभी टर्म्स का यहाँ पे आइडेंटिफिकेशन क्या है। देखिए, for normal operation we used varactor diode in reverse bias because forward bias varactor diode has no useful application, its capacitance is given by. So यहाँ पे वही सिंपल बात बताई गई है कि अगर आप यहाँ पे Varactor Diode को as a variable capacitor use करना चाहते हैं तो आपको इसे रिवर्स बायस में ही कनेक्ट करना पड़ेगा, क्योंकि रिवर्स बायस की कंडीशन में ही यहाँ पे डेप्लेशन रीजियन वाइड होता है। वरना अगर आप इसे फॉरवर्ड बायस में कनेक्ट करते हैं तो आगे की स्लाइड में जैसे हमने देखा था कि वहाँ पे डेप्लेशन रीजियन अच्छी तरह से प्रोड्यूस नहीं हो पाता है, जिस वजह से वो आपको यहाँ पे हेल्पफुल साबित नहीं होता है। सो, इस कंसिडरेशन में और ये जो आपका पूरा का पूरा मैकेनिज्म जो है वो मैकेनिज्म यहाँ पे पैरेलल प्लेट कैपेसिटर जैसा है, जिस वजह से इस कैपेसिटेंस का इक्वेशन लिखा जाता है डी, और इस इक्वेशन की जो सभी टर्म्स है इन सभी टर्म्स का यहाँ पे आपको आइडेंटिफिकेशन मिल रहा है। देखिए ये क्या है, CT, total capacitance of the junction, मतलब कि ये जो आपके जंक्शंस है ना, जिस तरह से हम यहाँ पे बोलते हैं कि पैरेलल प्लेट कैपेसिटेंस में यहाँ पे ये जो मैक्सिमम कैपेसिटेंस है उसे आप एक्सप्रेस करते हैं सी से। सो यहाँ पे डायोड के अंदर भी वही इवेंट प्रोड्यूस होती है। सो इस इवेंट की वजह से जो आपका टोटल कैपेसिटेंस यहाँ पे प्रोड्यूस होगा ये क्या है, सीटी, जिसके इक्वल में हमने लिखा है epsilon A by W D. So यहाँ पे ये है एप्साइलोन, ये भी आपको क्या कंसीडर करना है, एप्साइलोन। एप्साइलोन क्या है, permittivity of the semiconductor material. So यहाँ पे ये आपका एप्साइलोन इस पूरे के पूरे सेमीकंडक्टर मटेरियल की परमिटिविटी को एक्सप्रेस कर रहा है, जो परमिटिविटी खास तौर में यहाँ पे इस डेप्लेशन रीजियन के बारे में बताई जाती है। फिर आगे देखिए ये क्या है, ए। सो ए क्या है, cross section area of the junction. So यहाँ पे डेप्लेशन रीजियन के नजदीक में ये जो साइड्स प्रिपेयर होती है ना, इन साइड का ये जो एरिया है क्रॉस सेक्शन एरिया, इस एरिया को यहाँ पे आपको ए के फॉर्म में कंसीडर करना है। और ये डब्ल्यू डी ये क्या है, width of the depletion layer, मतलब कि ये जो आपका डेप्लेशन लेयर है वो डेप्लेशन लेयर यहाँ पे कितनी विड्थ में है। जैसे हम पैरेलल प्लेट में क्या बोलते थे कि ये दोनों प्लेट एक दूसरे से कितने डिस्टेंस में सेपरेटेड है, इस सेपरेटेड डिस्टेंस को हम वहाँ पे डी कंसीडर करते थे, जबकि यहाँ पे डेप्लेशन रीजियन के विड्थ को हम यहाँ पे डब्ल्यू डी की फॉर्म में कंसीडर कर रहे हैं। सो I hope कि यहाँ पे आपको ये कैपेसिटेंस का इक्वेशन समझ में आया होगा, C T is equals to epsilon A by D.
एप्सिलॉन है परमिटिविटी, ए है आपका क्रॉस सेक्शन एरिया और डब्ल्यू डी आपके इस डेप्लेशन रीजियन की विड्थ। सो आपको यहाँ पे ये पूरा का पूरा Varactor Diode का जो वर्किंग मैकेनिज्म है वो समझ में आ गया होगा। सो आई होप कि यहाँ पे इन सभी बातों को आपने डायोड्स के कंपैरिजन के साथ अच्छी तरह से याद रख ली होगी। सो मिलते हैं आगे के वीडियो में, टिल then good bye.